नमस्कार दोस्तों स्वागत एक पर फिर से आपका टोटके मंत्रा योटिप चैनल में दोस्तों आज की हमारी वीडियो का वीशे है जानगे क्यों बनते हैं दुश्मन और दुश्मन से बचने के उपाये टोटके दोस्तों आपके जीवन में आपने बहुत बार ऐसा देखा होगा कि बेवज़ा से कोई ना कोई दुश्मन बन जाता है और आपको उनकी वज़ा से काफी परिशानी भी जहननी पड़ती है तो दोस्तों जानगे किस परकार से आपके दुश्मन बनते हैं क्या कुछ आपको नहीं करना चाहिए जिससे आपके दुश्मन बहुत कम हो ऐसा तो नहीं हो सकता कि आपका कोई भी दुश्मन इस जीवन में ना हो कभी दोस्तों यह बहुत मुश्किल है आज के जीवन में दुश्मन जादा और मित्र कम होते हैं तो दोस्तों फिर भी हम आपको बताएंगे कि ऐसा क्या कुछ करना चाहिए जिससे आपके दुश्मन कम से कम बनें दोस्तों अगर आपकी किसी के साथ लडाई होती है तो आप उसके साथ ज्यादा बहस या हाथा पाई करके अपना समय विर्थ ना कीजिए और आपको उनसे का कि आप हाथा पाई करके बाहर गलियों पर लणने लग जाएं दोस्तों अüयकर आप किसी से प्यार करते हैं और किसी लड़की को भगा कर लाएं हैं तो ऐसा करने से भी दुश्मन बननेगे कोशिश करेंब्स करें ऑगर किसे से प्यार करतה हूं नवेगा जाते हिं तो उनके माता पीटा को मनाया जाएं उनकी अधास से ही शादि की जाए तो यह कारण होते हैं दुश्मन के बनने के अगर आप इने चीजरू को ध्यान में रखते हैं और इस चीज पर ध्यान देते हैं तो आपके दुश्मिन काफी हद तक कम होंगे आपके वैपार में भी अगर आप बहुत ज्यादा त्रक्की कर रहे होते हैं तो दुश्मिन आपके साथ वले आपसे जल्ले लगते हैं और दुश्मिन बन जाते हैं तो दोस्तों अगर आप इन चीजों से हैं परिशा दोस्तों इस परकार से आप अपने आपको सेफ रख पाएंगे अपने दुश्मनों से बहुत से छुटकार आप आया है आप भी पासकते हैं वीडियो को लास्त देखने के लिए बहुत बश्चुक्रिया वीडियो को लाइक करें शेर करें यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें चल्द मिलेंगे नई वीडियो के साथ धन्यवाद दोस्तों